Hey everyone, welcome back. तो आज आए हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मिशन पर, जहां पर हमें तलाश है एक बढ़िया Dishwasher की, और इसी खोज में आज हम आ पहुंचे हैं Crompton Signature Studio, जहां पर हम एक्सपीरियंस करेंगे क्रॉम्पटन के कुछ नए प्रीमियम डिशवॉशर्स। तो अगर आप भी एक नया Dishwasher लेने की प्लानिंग कर रहे हैं then this video specially for you. Video को एंड तक देखते रहिएगा और आइए अंदर चलते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं क्रॉम्पटन के इस सिग्नेचर स्टूडियो में काफ़ी सारे built in premium kitchen appliances available हैं, बट आज हमारा जो फोकस है वो है क्रॉम्पटन के इन Dishwasher पर। देखिए दोस्तों, मुझे नहीं लगता कि आपको क्रॉम्पटन ब्रांड को लेकर कोई इंट्रोडक्शन देने की ज़रूरत है, बिकॉज क्रॉम्पटन ऑलरेडी काफ़ी पॉपुलर ब्रांड है। क्रॉम्पटन जाना जाता है अपने क्वालिटी एंड रिलायबल प्रोडक्ट्स को लेकर, और ये ब्रांड मार्केट में पिछले नाइन्टी ईयर्स से है। वेल, आज हम जिस Dishwasher का रिव्यू करने वाले हैं वो है ये Crompton Voila 12 place setting dishwasher. By the way, place setting क्या होता है इसको मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो basically place setting defines the capacity of your dishwasher. जितने ज़्यादा प्लेस सेटिंग का आप Dishwasher बाय करेंगे उतने ज़्यादा बर्तन आप एक साथ एक साइकिल में Dishwasher में वॉश कर पाएंगे। जनरली अगर देखा जाए तो एक नॉर्मल इंडियन फैमिली के लिए 12 प्लेस सेटिंग का Dishwasher इनफ है, बट अगर आपकी रिक्वायरमेंट थोड़ी ज़्यादा है या फिर आपकी फैमिली थोड़ी बड़ी है तो Crompton Voila 13 and 14 place settings में भी अवेलेबल है। इसी के साथ क्रॉम्पटन का ये Dishwasher एक free Standing Dishwasher है, यानी आप अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग इसे कहीं पर भी रखकर यूज़ कर सकते हैं, जो कि मुझे काफ़ी बढ़िया बात लगी। और इसके अलावा इसमें काफ़ी सारे यूजफुल फीचर्स भी मिल जाते हैं, और सबसे बढ़िया फीचर जो कि मुझे पर्सनली लगा है वो है इसका सुपर एक्टिव ड्राइंग टेक्नोलॉजी। यानी इस Dishwasher में बर्तन काफ़ी अच्छे तरीके से वॉश हो ही जाते हैं, बट साथ ही साथ आपको कंप्लीटली ड्राई होकर भी मिलते हैं, यानी यहाँ पर वाटर ड्रॉपलेट से आने वाले स्टेन्स आपको नहीं देखने मिलने वाले हैं, जो कि अक्सर आते हैं जब हम बर्तन अपने हाथों से धोते हैं। वेल, इसके अलावा जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंदर हमें कुछ इस टाइप के फिन स्ट्रक्चर फैंस मिल जाते हैं, जिनको स्पेशली डिज़ाइन किया गया है इंडियन यूटेंसिल्स के लिए, और ये क्लीनिंग काफ़ी अच्छे तरीके से करते हैं और इस वजह से आपको यहाँ पर स्टेन फ्री क्लीनिंग मिलती है। इसी के साथ क्रॉम्पटन के इस Dishwasher में इंडियन हाउस होल्ड के लिए एक स्पेशल फीचर दिया गया है, जो कि है इंटेंसिव कढ़ाई वॉश, जहां पर बर्तन 60 डिग्री सेल्सियस पर वॉश होते हैं और इस वजह से कढ़ाई पर लगे जो ऑयली एंड ग्रीसी स्टेन्स होते हैं वो ईजिली रिमूव हो जाते हैं और आपको यहाँ पर स्पार्कलिंग रिजल्ट मिलता है। वेल, आप सभी का यहाँ पर एक क्वेश्चन ज़रूर आएगा कि क्रॉम्पटन का ये Dishwasher कितनी इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है, वाटर बिल यहाँ पर कहीं ज़्यादा तो नहीं आएगा। वेल, क्रॉम्पटन के केस में आपको इन चीज़ों की चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं, बिकॉज ये Dishwasher एक साइकिल में सिर्फ 0.9 किलोवाट इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है, जो कि कम है। साथ ही साथ यहाँ पर सिर्फ 12 लीटर वाटर यूज़ होता है एक वॉश साइकिल में, जो कि अगेन काफ़ी कम है कंपेयर टू जब आप बर्तन हाथों से धोते हैं वहाँ पर और ज़्यादा पानी वेस्ट होता है, बट यहाँ पर सिर्फ 12 लीटर में आपकी कंप्लीट वॉशिंग हो जाती है। तो यहाँ पर आपको वाटर एंड इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन की चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। बाकी इसके अलावा क्रॉम्पटन के इस Dishwasher में और भी काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग फीचर्स दिए गए हैं, लाइक स्टीम वॉश फीचर। यहाँ पर वाटर जो है पहले 70 डिग्री सेल्सियस तक हीट होता है और उसके बाद जो स्टीम निकलती है वो बर्तनों पर लगी हार्ड से भी हार्ड स्टेन को सॉफ्ट कर देती है और इस वजह से स्टेन कंप्लीटली यहाँ पर रिमूव हो जाते हैं और जो बर्तन है वो कंप्लीटली सैनिटाइज भी हो जाते हैं। इसी के साथ क्रॉम्पटन के इस Dishwasher में स्पेशल हाइजीन प्रोग्राम भी दिया गया है, जो कि क्रॉम्पटन के इस Dishwasher को मोस्ट हाइजीनिक Dishwasher बनाता है, क्योंकि ये 99.9% बैक्टीरिया को एलिमिनेट कर देता है। इसी के साथ स्पेस मैनेजमेंट की बात करी जाए तो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं इस Dishwasher के अंदर हमें हर टाइप के यूटेंसिल्स को रखने के लिए स्पेस मिल जाती है। यहाँ पर हमें ये कटलरी बास्केट भी मिल जाता है, जहाँ पर हम कटलरी वगैरह रखकर भी वॉश कर सकते हैं। इंटीरियर्स की बात करी जाए तो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं जो इंटीरियर वॉल्स हैं ये हाई ग्रेड स्टेनलेस स्टील के बनाए गए हैं, ये करोजन एंड रस्ट फ्री हैं, तो लॉन्ग लाइफ स्पैन यहाँ पर आपको मिलता है। क्वालिटी भी यहाँ पर आपको काफ़ी बढ़िया दी गई है। इसी के साथ हो सकता है कभी आपको थोड़े ही बर्तन वॉश करने हो तो उसके लिए यहाँ पर हाफ लोड फंक्शन भी दिया गया है, जिसको अगर आप यूज़ करोगे तो यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी, वाटर एंड टाइम तीनों यहाँ पर आप सेव कर पाओगे। बाकी अगर बात करी जाए वारंटी डिटेल्स की तो इस Dishwasher पर आपको दो साल की कॉम्प्रहेंसिव वारंटी मिलती है और इसके मोटर पर आपको ब्रांड की तरफ से टेन इयर्स की वारंटी मिल जाती है। बाकी क्रॉम्पटन की तरफ से आपको फ्री इंस्टॉलेशन सर्विस मिलती है। क्रॉम्पटन के जो सर्टिफाइड टेक्नीशियंस हैं वो आपके घर पर आकर फ्री में इसे इंस्टॉल कर जाएंगे। अब बात करते हैं मेरे पर्सनल ओपिनियन की कि मेरा ओपिनियन इसको लेकर कैसा रहा। देखिए मेरे हिसाब से एक Dishwasher में जितने भी इंपॉर्टेंट फीचर्स होने चाहिए वो सारे फीचर्स आपको Crompton Voila Dishwasher में मिल जाते हैं। इसके अलावा कुछ स्पेशल फीचर्स भी दिए गए हैं जिसकी वजह से क्लीनिंग काफ़ी बढ़िया होती है। तो मुझे तो ये पर्सनली बढ़िया लगा है। Now the most important question is कि जो हमारी तलाश थी क्या वो पूरी हुई? And the answer is yes. अगर आप भी एक Dishwasher लेने की प्लानिंग कर रहे हैं देन डेफिनेटली आप Crompton Voila कंसिडर कर सकते हैं। अगर फिर भी आपका कोई डाउट रह गया है तो आपने near by Crompton signature studio visit कर सकते हैं और अगर ऑनलाइन बाय करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने ऑलरेडी आपको लिंक दे दी है, उस पर क्लिक करके आप ये Dishwasher बाय कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो आप सभी के लिए यूजफुल रहा होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलता हूँ आपसे नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।